मशूर अभिनेतरी और संजेदत की मा नर्गिस और जवाहलाल नहरू के बीच आखिर क्या रिष्टा था इस पर चर्चा करने से पहले जदन बाई और दिलिपा बाई की प्राथमिक जीवन पर प्रकाश डालना चाहूंगी नमस्कार दोस्तों मैं हूँ अलीशा और स्वागत है आपका हमारे यूटूब चैनल बायोग्रेफी डाइरी में कुछ लोग चिने हमारी बाते पसंद नहीं आएंगी इसलिए हम उस किताब का रेफरेंस देना चाहेंगे जिसमें ये बाते विस्तार के साथ लिखी गई है अभिनेतरी नर्गयस की लव स्टोरी पर लिखी गई किताब डार्लिंग जी में इन संबंदों का जिक्र हुआ है जदन बाई की मा दिलिपा बाई मंगल पांडे के नाना नानी के घराने से तालूक रखने वाले राजहिंद्र पांडे की बेटी थी उनका विवहा 1880 के साल में उत्तर प्रदेश के बलिया में हुआ था लेकिन शादी के एक हफ़ते के अंदर ही उनके पती गुजर गया दिलिपा के उम्र उस वक्त सिर्फ 13 साल थी उस जमाने में विद्वाओं की जिंदगी बेहत तकलीफों भरी होती थी जिंदगी से निराश होकर दिलिपा एक रोज आत्महत्या के इरादे से गंगा की तरफ चल पड़ी लेकिन रात में रास्ता भटक कर मियाजान नाम के ए दिलिपा को मियाजान ने अपने घर में शरण दी और फिर मलिका के साथ साथ दिलिपा भी धीरे धीरे तवायफों वाले तमाम तौर तरीके सीख गए और एक रोज चिलबिला की मशूर तवायफ रोशन जान के कोठे पर बैठ गई रोशन जान के कोठे पर उस जमाने में नामी वकील मोतीलाल नहरू का आना जाना रहता था जिनकी पतनी पहले बच्चे के जन के समय गुजर गई थी दिलिपा के सम्मंद मोतीलाल नहरू से बन गये इस बात का पता चलते ही मोतीलाल के घरवालों ने उनकी दूसरी शादी लाहोर की स्वरूप रानी से करा दी जिनकी उम्र उस वक्त 15 साल थी इसके बावजूद मोतीलाल ने दिलिपा के साथ सम्मंद बनाए रखे इधर दिलिपा का एक बेटा हुआ जिसका नाम मन्जूर अली रखा गया उधर कुछी दिनों बाद 14 नवंबर 1889 को स्वरूप रानी ने जवाहलाल नहरू को जन्व दिया साल 1900 में स्वरूप रानी ने विजय लक्ष्मी पंडित को जन्व दिया और 1901 में दिलिपा ने जद्दनबाई को जन्व दिया इसका मतलब ये है कि मोतीलाल नहरू को दो बीवी से चार बच्चे हुए मन्सूर अली आगे चलकर मन्सूर अली सोक्त के नाम से बहुत बड़े मजदूर नेता बने और साल 1924 में उन्होंने यह कहकर देश भर में संसनी फैला दी कि मैं मोतीलाल नहरू का बेटा और जवाहलाल नहरू का बड़ा भाई हूँ तो ये तो थी कहानी रिष्टेदारी की अब जद्दन बाई की कहानी जानते हैं नर्गिस की सांसत बेटी प्रिया दत और नमरता दत द्वारा लिखी गई पुस्तक के अनुसार जद्दन बाई बॉलिवूड की प्रथम महिला संगीत कार फिल्म निर्माता और पट कथा ल कि उनका दिल उन पर आ गया क्योंकि जद्दन बाई मुस्लिम थी इसलिए उन्होंने इसलाम धर्म ग्रहन करके अपना नाम अब्दुल राशित रख लिया और जद्दन बाई से निकाह कर लिया आपको बता दूँ कि उस वक्त मोहन बाबू बड़े अमीर घराने से कि देश के प्रथम सिक्षा मंत्री तथा राश्रिय आंदोलन के प्रमोख नेता मौलाना अबुल कलाम आजात ने उन्हें इसलाम ग्रहन करवाया था 19-वी सदी में जद्दन बाई का नाम हर संगीत दिवाना बड़े ही अदब से लेता था ये वो दौर था जब जद्दन बाई का नाम हिंदुस्तान के हर व्यक्ति के मूह पर था वो भारतीय फिल्म इंडस्टी की पहली महिला संगीत निर्देशक थी भारत की पहली महिला फिल्म निर्माता और संगीत कार जद्दन बाई ने एक ऐसे महौल में जन्म लिया जिन्हें कोठे वालिया कहा जाता है लेकिन ऐसी परिस्थितियों में पैदा होने के बावजूद जद्दन बाई ने सीमित सीमा से निकल कर फिल्मी दुनिया में अप दोर के कई राजा और नवाव उन पर सुने चांदी की बरसात कर दिया करते थे जद्दन का गाया हुआ गाना लागत करेजवा में चोट आज भी लोग दिल थाम के सुनते हैं एक रोज लखनव नवाव के बुलावे पर जद्दन बाई मुझरा करने लखनव गई तो कर मोतिलाल नहरू का हालचाल पूछने लगी मुझरा खत्म हुआ तो जद्दन बाई ने जवाहाल नहरू को राखी बांधी साल 1931 में मोतिलाल नहरू गुजरे तो दिलिपा ने अपनी चूडियां तोड डाली और उसके बाद से वो विद्वा की तरह रहने लगी जद्द जद्दन बाई ने संगीत की सिक्षा दरगाही मिस्र और उनके सारंगी वादक बेटे गोवर्धन मिस्र से ग्रहण की थी जब अभिनय में जद्दन बाई को खासी सफलता नहीं मिली तो उन्होंने वक्त की नब्स पकड़ते हुए एक प्रोडेक्शन कमपनी खोली और उस पती से जन में बेटे अन्वर खान को नायक बनाया उसके बाद उन्होंने नर्गिस को भी अभिनय छेतर में उतारा 1935 में रिलीज हुई फिल्म तलाशे हक में चै वर्षिय नर्गिस ने अपने फिल्मी करियर की शुरुवात की थी उसी फिल्म में जद्दन बाई ने भी खुद संगीत देकर सर्व प्रथम महिला संगीत कार होने का रुत्बा हासिल किया बर साथ फिल्म के निर्मार के दौरान जद्दन बाई की मित्तिव हो गई वे लंबे समय से कैंसर ग्रस थी नहरो परिवार से जद्दन बाई का रिष्टा था इसका आखरी सबूत खुद नर्गिस और इंद्रा गांधी है अगर आप दोनों की शकल गौर से देखोगे तो आपको ये बात समझ आ जाएगी